हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं you like electronics. और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको Car Stereo में subwoofer का कनेक्शन करके दिखाने वाले हैं। तो जैसा आप लोग जानते हैं कि कोई सा भी हमारा Car Stereo हो, उसमें फोर चैनल हमारा होता है। उसमें subwoofer को अगर यूज करना होता है तो हम अलग से एक एम्प का यूज करते हैं, तभी हम subwoofer यूज कर पाते हैं। तो एम्प के जगह पे मैं यहाँ पे ये हंड्रेड वाट का subwoofer Amplifier Board use करने वाला हूँ। तो इस एम्पलीफायर पे दोस्तों आप जो है सिर्फ subwoofer को यूज कर सकते हो, क्योंकि ये हमारा जो है लो फ्रिक्वेंसी के लिए ही बनाया गया है। बहुत ऐसे Car Stereo हैं जो कि लो पास फिल्टर यहाँ से आउटपुट करता है, जो कि हमारा subwoofer का कनेक्शन होता है। ये सिर्फ हमारा सस्ता वाला Car Stereo है, तो इसमें सिर्फ ये जो आप आर सी ए सॉकेट देख सकते हो, ये हमारा ऑडियो आउटपुट के लिए है। इसमें किसी भी प्रकार का लो पास फिल्टर के लिए सॉकेट नहीं दिया गया है। बहुत ऐसे Car Stereo है जिसमें आपको video out, subwoofer out, audio out मिलता है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ दो ही ऑप्शन दिया गया है। तो कोई नहीं, इस बोर्ड में जो हमारा ऑलरेडी लो पास फिल्टर का ऑप्शन मिला हुआ है, तो जैसे हम इसमें ऑडियो इनपुट देंगे तो ये हमारा जो है लो फ्रिक्वेंसी आउटपुट करेगा, जिससे हम subwoofer को चला सकते हैं। तो आइए इसका कनेक्शन जो है Car Stereo के साथ किस प्रकार से होगा वो हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों, किसी भी Car Stereo में हमारा जो पावर सप्लाई के लिए यहाँ पे तीन वायर होता है, एक येलो कलर का, एक रेड कलर का और एक ब्लैक कलर का, और उसी के साथ एक आपको जो है ये ब्लू कलर का वायर देखने को मिलता है, जो कि ये आपका जो है रिमोट के नाम से जाना जाता है। जब आप कार में एम्प लगाते हो तो उसमें आपको जो है पावर सप्लाई के लिए तीन सॉकेट दिया होगा, एक तो आपका माइनस होगा, प्लस होगा और एक रिमोट का होगा। तो रिमोट के जगह पे हम यहाँ पे ये वाला वायर यूज करते हैं, तभी उसमें पावर सप्लाई इनपुट होता है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया दोस्तों कि जो हमारा ये येलो कलर है और ये हमारा रेड कलर है, इसको मैंने साथ में जोड़कर इस सॉकेट में यूज किया है, क्योंकि मैं इसको अभी 12 वोल्ट से ही यूज कर रहा हूँ खुले में। यहाँ ये अभी कोई कार में लगा हुआ नहीं है। ये जो हमारा पावर सप्लाई है दोस्तों, ये हमारा ऑप्शनली है, आप फंक्शन के थ्रू यहाँ पे इसमें ऑन कर सकते हो और ऑफ कर सकते हो। तो आइए मैं यहाँ पे जो है इसका वोल्टेज मैं आपको चेक करके दिखा दूँ कि ये हमारा किस प्रकार से काम करता है। इसमें एनी टाइम इसमें वोल्टेज नहीं रहेगा, जब यहाँ पे आप फंक्शन के थ्रू इसको ऑन करोगे तभी इसमें जो है आपका पावर सप्लाई आएगा। तो आइए हम इसमें पावर सप्लाई देकर दिखाते हैं। तो यहाँ पे मैंने इस Car Stereo में पावर सप्लाई दे दिया है। अब मैं यहाँ पे इसको ऑन करता हूँ और ये हमारा Car Stereo ऑन हो चुका है। और यहाँ पे मैं आपको दिखा दूँ कि इसमें जो है अभी किसी भी प्रकार का वोल्टेज नहीं होगा।
यहाँ पे मैं मल्टीमीटर को डीसी पे पॉइंट कर लूँगा और इसके माइनस वाले प्रॉप्स को मैं इस बॉडी पे लगा देता हूँ, जिससे इसका ग्राउंड मिल जाए। और जो हमारा प्लस वाला वायर है इसको मैं इस ब्लू कलर वाले वायर में लगा लेता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं अभी जो है हमारा किसी भी प्रकार का वोल्टेज इसमें नहीं आ रहा है। और जैसे ही यहाँ पे मैं ऑप्शन से इसको ऑन करूँगा, ये हमारा वोल्टेज यहाँ पे शो करने लगता है। तो इसका फंक्शन जो है दोस्तों कुछ इस प्रकार से काम करता है। सभी Car Stereo में ऐसा फंक्शन नहीं होता है। वहाँ पे क्या होता है कि जैसे ही आप Car Stereo को स्टैंड बाय से रिलीज करते हो तभी इसमें पावर सप्लाई आता है, और जैसे ही वो स्टैंड बाय पर चला जाता है फिर से इसका पावर सप्लाई गायब हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने आपको चेक करके दिखा दिया है कि ये रिमोट वाला जो हमारा वायर है किस प्रकार से काम करता है। तो यहाँ से हम पावर सप्लाई को भी निकाल लेते हैं। अब मैं यहाँ पे इस बोर्ड को इस Car Stereo के साथ कनेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे जो Amplifier Board है इसमें आप जो है 12 वोल्ट से लेके 24 वोल्ट तक पावर सप्लाई दे सकते हो। लेकिन यहाँ पे क्या है कि 12 वोल्ट मैं यूज कर रहा हूँ और इसका एम्पियर ज़्यादा होता है तभी ये हमारा काम कर जाएगा। तो ये जो हमारा रिमोट वाला वायर है दोस्तों, उसको हम क्या करेंगे कि ये जो हमारा प्लस वाले पॉइंट में हम इसका ब्लू कलर का जो वायर हमारा आता है इसका कनेक्शन करेंगे, और इसमें माइनस पावर सप्लाई देने के लिए ये एक हम वायर को लगा लेंगे। और इस माइनस वाले पॉइंट के ये जो हमारा पावर सप्लाई पे ये ब्लैक कलर का वायर है उसके साथ हम यहाँ पे इसका कनेक्शन कर देंगे। तो यहाँ पे माइनस सप्लाई इससे मिल जाता है और प्लस सप्लाई हमारा इस ब्लू कलर का वायर से मिल जाता है। तो इस प्रकार से दोस्तों इसमें पावर सप्लाई का कनेक्शन हो गया है। और यहाँ पे जो है subwoofer का कनेक्शन कर लेंगे। और ये जो सॉकेट देख सकते हैं इसमें हमारा ऑडियो इनपुट होगा, ना कि लो पास फिल्टर इसमें इनपुट होगा, क्योंकि इसमें लो पास फिल्टर इनबिल्ड है। और Car Stereo में बैक साइड में आपको जो कुछ आरसीए सॉकेट देखने को मिलता है, तो इसमें सिर्फ दो आरसीए सॉकेट दिया गया है, जिससे क्या होता है कि लेफ्ट और राइट ऑडियो आउटपुट का है। तो यहाँ पे हम एक आरसीए सॉकेट के थ्रू यहाँ पे जो है ऑडियो इनपुट इस बोर्ड में देंगे। तो यहाँ पे मैं आरसीए सॉकेट को लगा दूंगा। तो आरसीए सॉकेट में मैंने कुछ इस प्रकार का कनेक्टर लगाया है जो कि इस एम्पलीफायर में ऑडियो इनपुट में दे सकूं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो हमारा सॉकेट बना हुआ है ये हमारा ऑडियो इनपुट के लिए है। तो यहाँ पे लेफ्ट और राइट इनपुट हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने ऑडियो इनपुट दे दिया है जो कि डुअल चैनल है। उसके बाद इसमें हम subwoofer का कनेक्शन कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैं एक पाँच इंच का subwoofer इसमें यूज कर लेता हूँ चेक करने के लिए। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे जो है subwoofer का कनेक्शन कर लिया है। तो अब मैं यहाँ पे क्या करूँगा दोस्तों कि इस Car Stereo में मैं दो चैनल जो है यहाँ पे मैं स्पीकर को कनेक्ट कर लूँगा।
यहाँ पर मैंने दो स्पीकर को कनेक्ट कर लिया है। अब मैं यहाँ पे इस Car Stereo में पावर सप्लाई देता हूँ। ये हमारा Car Stereo ऑन हो चुका है। और ये मेरा अभी ऑक्स मोड पे है और अभी इसमें जो है किसी भी प्रकार का पावर सप्लाई नहीं आया हुआ है, क्योंकि मैंने यहाँ से अभी ऑप्शन से पावर सप्लाई का ऑन नहीं किया है, क्योंकि मैंने यहाँ पे ऑप्शन को अभी ऑन नहीं किया है। तो ये जो हमारा मोड वाला ऑप्शन है, इसको अगर होल्ड करके रखते हैं तो यहाँ पे पीसीए का ऑप्शन जैसे ही चालू होता है, यहाँ पे हमारा पावर सप्लाई इस एम्पलीफायर में आ जाता है और जैसे ही हम इस मोड को ऑफ करते हैं आरसीए वाला ऑप्शन बंद हो जाता है और यहाँ पे पावर सप्लाई चला जाता है। तो यहाँ पे हम ऑन कर लेते हैं और यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारा इस एम्पलीफायर में पावर सप्लाई आ जाता है, ठीक है। तो इसमें हम सॉन्ग को प्ले करेंगे। यहाँ पे मैंने यूएसबी को लगा दिया है और ये यूएसबी को भी रीड कर रहा है। यहाँ पे मैं भी बिल्कुल कम कर लेता हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हैं। और जैसे ही मैंने यहाँ पे आरसीए वाले ऑप्शन को बंद किया तो ये हमारा पावर सप्लाई चला जाता है और ये सब वूफर का काम करना हमारा बंद कर देता है। अब मैं यहाँ पे ऑन करता हूँ, देखिए यहाँ पे हमारा तो दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि ये जो हमारा Amplifier Board है और ये हमारा Car Stereo के साथ जो है काफ़ी अच्छा से चल रहा है। मैंने आपको जो है इस रिमोट वाले वायर का जो है इसको यूज करके दिखाया है और रिमोट का जो वायर होता है दोस्तों इसका रियल यूज यही होता है। ये कोई ज़रूरी नहीं कि रिमोट के जगह पे सिर्फ आप एम्प ही यूज कर सकते हो। यहाँ पे 12 वोल्ट सप्लाई आता है, इसके जगह पे आप कोई नॉर्मली एम्पलीफायर भी यूज कर सकते हो एक्स्ट्रा साउंड के लिए। तो दोस्तों हमारा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।